क्या हो अगर एक बुद्धिस्ट मौंक अपने उदेशे से भटक जाए, धर्म के रास्टे पे चलने के बजाए अधर्म के रास्टे पे चल पड़े आज की कहानी भी ऐसे ही मौंग शिशिकी है जो एक लड़की से आकरशित होकर स्पिरिचल रास्ते से भटक कर सेक्शल रास्ते पर चला जाता है आखिर इसका अंजाम क्या होगा हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टो मैं चैनल मुवी स्ट्राइब दोस्तो आज की कोरियन मुवी स्प्रिंग समर फॉल विंटर एंड स्प्रिंग एक अलग तरह की मुवी है जिसके जितनी गहराई में जाएंगे उतना ही खूबसुरत इसे पाएंगे मुवी के डिरेक्टर किम की डुक और आइम टिबी रेटिंग 8 है तो वीडियो को शुरू करते हैं कहानी को इंजॉई कीजे और फ्रेंस हमारे एक्स्प्रिंशन आपको अच्छे लगते हैं तो आगे बढ़ने से पहले प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करना ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और आपको इंटेटेंट करते रहे साउथ कोरिया नौर्थ यांग संग के घने जंगल और पहाड़ों में बसा एक कुदरती तलाब और उसके ठीक बीचों बीच तैरता बुद्दिस मॉनिस्ट्री जिसमें रहते हैं एक गुरू और उसका सिश्य इस मॉनिस्ट्री में दाखिल होने के लिए एक बड़े से लकड़ी के दर्वाजे से होकर कुजरना पड़ता है जो किसी का रास्ता नहीं रोकती और हैरान की बात है कि इस दर्वाजे के इर्द किर्द कोई दिवार ही नहीं है फिर भी सब इसी दर्वाजे से ही आना जाना करते हैं कहानी शुरू होती है स्प्रिंग सीजन से यानि वसंत रितू हर दिन की तरह गुरू पहले उठा, बुद्ध की मुर्धी को प्रणाम किया और फिर अपने सिश्य को उठाया यहां कमरे के अंदर भी बस दर्वाजा बना हुआ है बिना किसी दिवार के दुनों तयार होकर एक छोटी सी नाओ में किनारे तक जाते हैं यह नाओ उन्हें बाके की दुन्या से जोडता है नाओ पे बोधिस्त्व ग्यूनियन के तस्वीर बनी होती है यह नाओ ही बाहर की दुन्या में आने जाने का एक मात्य साधन है उस बड़े लकडी के दर्वाजे के पास उतर कर गुरू भीक्षा मांगने और सिश्य जड़ी पूटी इकठा करने चला गया कुछ समय बाद दोनों वापिस लोटे फिर लाए गए जड़ी पूटी में से गुरू उसे सही और जहरीली पत्तों के बीच फर्क करना सिखाता है जो बिलकुल एक जैसे दिखते हैं उस छोटी शिश्य का एक पेट डॉग होता है जिसके साथ वो सारा दिन खेलता है एक दिन सिश्य अकेले नाओ लेकर किनारे पे गया और एकेकर छोटी मशली, मेंडग और साप को पत्तर से बंदे धागे से बान देता है उनकी तकलीफ देखकर उसे बड़ा मज़ा आता है जैसे ये उसका नया मनरंजन हो लेकिन ये सब करते हुए उसका गुरू देखरा होता है लेकिन नाओ की बिना वो वहां तक पहुँचे कैसे वापसी में गुरू एक बड़ा पत्थर अपने साथ ले जाता है अगली सुबा बच्चे की पीट पर वही बड़ा पत्थर बंदा होता है जिससे उसको चलने में काफी तकलीफ होती है वो गुरू से उसे खोल देने को कहता है तब गुरू ने कहा तुमने सोचा था उन जीवों के तकलीफ के बारे में तुम्हे पहले उन सब को आज़ाद करना होगा और अगर कोई मर गया तो उसके दुख का भार तुम्हे उम्र भर अपने मन में लिये रहना होगा वो वापिस वहाँ गया लेकिन सिर्फ मेंड़ को ही बचा पाया बाकियों को आज़ाद करने से पहले ही मर चुके होते हैं उन्हें मरा देख वो बहुत रूने लगा पहली बार उसने दुख को मैसूस किया था स्प्रिंग के बाद अब समर सीजन दिखाता है दर्वाजा खुलता है बच्चे से अव्वसिष्य जवान हो गया है जंगल में दो सापो को संभोग करते देख उसके मन में भी एक्चाय पनपने लगती है फिर वो उसी बुद्ध मुर्थी के उचाई पे खड़ा होकर दूर दूर तक देखता है बच्चपन में और अभी में उसके देखने का दाइरा और बड़ा हो गया है उनके यहां उसी के हम उम्रे के एक लड़की अपने मां के साथ इलाज करवाने आती है इस बार उनके आंगन में डौग नहीं बलकि एक मुर्गा दिखाई देता है रात में सोते हुए वो उस लड़की को देखता है अगले सुबा गुरू उस लड़की के मां को यकिन दिलाता है कि वो जल्द ठीक हो जाएगी उसकी मां कुछ दिनों के लिए उसे वाँ छोड़ कर चली जाती है सिश्य दीरे दीरे उसकी तरफ आकरशित होने लगा उसे छुप छुप कर देखता उसने इससे पहले कभी किसी लड़की को नहीं देखा था एक रात जब लड़की सोरी होती है उसने उसे चुने की कोशिश की तो लड़की ने उसे थपड मारा घबरा कर वो बुद्ध भगवान से माफी मांगने लगा फिर लड़की उसके कंदे पे हाथ फेड़ती है गुरू लड़की को जंगल से लाए जड़े बूटियों का रस निकाल कर पीने देता है थोड़े दिनों में असर होने लगा और लड़की ठीक होने लगी धीरे धीरे खुलने और हसने बूलने लगी दोनों साथ जंगल घूमने निकलते सिश्य उसे पीछे से निहारता रहता उसके पास जाने के कोशिश करता रात रात भर नहीं सोकर बस लड़की के तरफ ताका जाकी करता दोनों बहुत ही घुल मिल गए एक दिन तेज बारिश हो रही थी सिश्य से रहा नहीं गया और दोनों इंटिमेट हो गए गुरू के आँखों में धूल जोग कर दोनों एक साथ सोते एक रात दोनों चुपके से नाओ पे दूर निकल गए और नाओ पर ही इंटिमेट हो गए अगली सुभा गुरू नाओ में दोनों को बिना कपडों में एक साथ सोते हुए देख लेते हैं गुरू कोई रियाक्श नहीं देता लेकिन उन्हें पता है किसी को पाने की एक्छा से लोग उस इंसान पे अपना अधिकार चाहते हैं जो आगी जाकर दुख का कारण बनती है उसके बाद गुरू नाव में पानी निकलने वाली जगा को खूल देता है धीरे धीरे नाव में पानी बढ़ने लगा दونों जाग गए सश्य गुरू से माफ़ी माँगने लगा जिस पर गुरू ने कहा दोनों की गलती नहीं पर दोनों को यहीं रुखना होगा कुछ समय बाद गुरू ने लड़की से पूछा क्या अब वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है वो हाँ कहती है फिर वो उसे यहां से जाने को कहता है पर सिश्य आप इसे बाहर हो गया और उसे जाने से रोकने लगा गुरू तुरंट लड़की को नाउ से उस पार छोड़ाता है यह सकती भले ही अभी सिश्य को गलत लग रही हो पर उसे सही रास्ते पढ़लाने का यही एक रास्ता था पूरी रात सिश्य सो नहीं पाया भोर होते ही उसने बुद्ध की मूर्ती को जोले में भरा और वहां से चला गया गुरू जगे रहने पे भी उसे नहीं रोकते क्यो पीशा की तरह भीक्षा मांग के गुरू वापिस आया उसने खाने की कागस पे एक खबर देखी कि तीस साल के आदमे ने पत्नी का कतल कर फरार हो गया तरहसल यह वही सिश्य होता है उस रात वो उसके लिए कपड़े सीलता है क्योंकि वो जानता है अब उसके वापसी का व लकू को जिससे उसने अपनी पत्नी को मारा था गुस्से से जमीन पे बार-बार वार करता है उसके अंदर इतना गुसा भरा देख गुरू उसके सफरिंग का कारण पूशता है उसने कहा मेरी सबसे बड़ी गल्ती थी मैंने उससे प्यार किया मुझे उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए था पर वो मुझे छोड़ के किसी और के साथ चली गई। गुरू से समझाता है हमें जो पसंद है उसे भी कभी हमें जाने देना होता है पर इस्तिती और लोग हमेशा एक से नहीं रहते। रात भर उसे नीद नहीं आई और अगले दिन उसने सुसाइट करने की कोशिश की। गुरू ने जब ये देखा पहले तो उसने उसे बहुत मारा और फिर उसे सजा भी दी। उसके बाद गुरू बिल्ली की पूछ से प्रजना परमिता हिरदे मंत्र पूरे आंगन पे लिखत जैसे जैसे वो ये करता जाएगा उसके मन में भरा सारा गुस्ता, दर्द, कम होता जाएगा और उसे आत्मशान्ती मिलेगी। उसने ये करना शुरू ही किया था कि दर्वाजे पे दो पूलिस वहां पहुंचती है। गुरू उनको नाउं से ले आते हैं। पूलिस को जाज़त दे देते हैं। अगली सुबा काम खतम कर सिश्य वही सो जाता है। दोनों पूलिस वाले गुरू के मदद करते हैं। उन उकेरे हुए अक्षरों में रंग भर कर। जब सिश्य नीन से जाकता है तो उसका सारा गुस्सा शान्त हो जाता है। जैसे कि गुरू ने क गुरू को मालूम है कि वो आखरी बार अपने सिश्य को देख रहा है। अब जैसे कि गुरू के सारे काम पूरे हो चुके हो। जादरतल समय गुरू एक कुने में बैट ध्यान में लगे रहते हैं। और फिर एक दिन उन्होंने अगनी में समाधी ले ली। समाधी लेते व नाओ के नीचे से तैर कर निकलता है जो इस बात को दिखाता है कि उनका एक और जीवन चक्र शुरू हो चुका है क्योंकि बुद्धिजम में साप, जनम और मृत्यू के लाइफ साइकल को दर्शाता है। अब बड़े दर्वाजे को विंटर सीजन यानि सर्दियों में दल गया है। सिश्य अपनी सजा काट के वापिस आ चुका है। अंदर उसने देखा उसके गुरू की कपड़ों पे वही साप पैठा हुआ है। नाओ के पास जाकर सिश्य अपने गुरू को प्रणाम करता है। फिर उसने उस जगा का बरफ खोत कर उनकी मिले अस्थी को ए उनके दिखाए रास्तों पे चलता है। उनके देखों को अपनी जिंदगी में अमल करता है। ऐसे ही समय बीतने लगा और फिर एग दिन एक औरत अपने नवजाद बच्चे को उस मौनस्ट्री में लेकर आती है। पर उस औरत के चेहरे पे कपड़ा बंदा होता है। शाय में एक भारी पंसा मैसूस होता है क्योंकि वो जगा उसी ने खोदी थी। मन के बोच को हलका करने के लिए वो अपनी कमर में रसी से एक भारी पत्थर बांदता है और उसे घसीटते हुए बहुत लंबी चड़ाई चड़ता है। ठीक वैसे जैसे उसके गुरू ने उसके स साथ बच्पन में किया था। अंत में पहाड के चोटी पहुँचकर वो ग्यून्यन बोदिस्त्व की स्थापना करता है जो दया का प्रतीक है अब वहां से उसे पूरी घाटी दिखाई देती है। जब वो छोटा था तो उसे सिर्फ पानी में तैरता मॉनिस्ट्री दिखत है अब एक नया जीवन चक्र शुरू हो गया है वो सिश्य अब गुरू बन गया है और उस औरत का बच्चा उसका सिश्य इस बार आंगन में कच्छवा दिखता है और वो छोटा सिश्य उसके साथ खेलता है फिर वो भी उसी की तरह मशली मेंडग और साप के मूँ में पत् चला जाता है जिससे उसको तकलीफ पहुँचती है यही कभी न खतम होने वाला जीवन चक्र है दोस्तों बिना दिवार का दर्वाजा ये दर्शाता है हमारे पूरवजों ने जो सिखाया है उसका सम्मान और पालन करना चाहिए इस पूरे मूवी में कुछ जीवों को फिर थोड़ा बड़ा हुआ तो डौक को दिखाया गया जो आगयकारी होता है जैसे शिष्य गूरु के प्रति था जब वो जवान हुआ तब मूर्गे को दिखाया गया जो मनुशी के एक्छाओं को दिखाता है जैसे शिष्य अपने एक्छाओं में बै गया था फिराई बिल्ली जो शांत रहकर किसी चीज़ पे एक तक ध्यान लगाती है जैसे शिश्य को अभी आत्म शांती की जरुवत थी और अंत में कच्छवा जो धैर्य, शेहनशीलता और लंबी आयू का प्रतीक है जो शिश्य के जीवन के आखरी पड़ाव को दिखाता है और अंत में वो सुख, इरिशा, मौ माया अंदर दाखिल होती है लेकिन हम कितना उससे परभावित होते हैं खुद को कितना सही रास्ते पर रख सकते हैं यहीं हमारा सफर है दोस्तों आज की एक्स्मिनेशन आपको कैसी लगी कमेंट में जरू शेयर करें और चैनल को भी पक्का सब्स्क्र